खिर स्वागत आपका आजिकी ए키ीसोड में ऐसी कि और में और अच्णिव डेवलेप्ट क्रूर्पैंट तो एक छोटी सी चीज हम वह देख रहेते हैं कि वह सबसे मेAmzen कीज Constructivism आकरिकार यह कहता है that the child is the creator of knowledge लेकिन अगर child अगर वो creator है तो उसके बहुत सारे aspects हो सकते हैं जो एक aspect है वो आपका है कि जो radical aspect है जिसको जीन अपियाजे मानते थे मैंने वो JP लिख देता हूँ और एक था आपका social aspect जिसमें society और social relationships effect करते हैं चाइड की learning को या चाइड के constructivist उसका behavior है उसको बनाने में यह आपका love यह वाइगाउट की वो करते हैं वाइगाउट की थेोरी की बारे में हम अगले episode पढ़ेंगे आज हम बात करते हैं पियाजे थेोरी फोगनिटियो और यह देख लेते हैं पियाजे है जो मैं इसको कहा कि वो radical का सक्टिविस्ट क्यों है वो इसलिए है क्योंकि वो यह मानते हैं कि जो आपका जूंका फर्स्ट प्रिंसिपल है यह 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 है कि जो every child constructs his or her own knowledge and the function of cognition is an adaptation not a mere representation of actual reality अब यहाँ पर यह है कि जो child है वो दो चीजें देखिए हम इसको एक बार देख लेते हैं adaptation और assimilation यह दो चीजें आएंगी मैं भी आपको इंतिवार में हलका सा बता देता हूं फिर इसके बाद में हम इसको डिटेल में वो करेंगे डिसकर adaptation और assimilation हर चेका होता है इसमें यह होता है कि child जो है वो चीजों को खुद जानके वह सीखता है और देखता है कि कौन सी चीजें उसके लिए सही हैं और फिर वह अपने नॉलिच को अपने आप एन्हांस करता है और अगर कोई बचा है और अगर उसके सामने अगर आप कोई गर्म चीज रखते तो फिर जान जाएगा कि अगर यह चीज ऐसी है तो इसे हाथ नहीं लगाना चाहिए और फिर आपे कहेंगे कि जो प्याजे है वो बिल्कुल ही एक सेल्फ वा सेंटर चाइल जो है एक होता है कि आप बिल्कुल ही जो बच्चा है जो उसकी पूरी नॉलिच है वह उसी से मंधिस हो दिर इस इस अल्सों कॉल्ड वान मैं आम में वी पुत्योरी कि यह कराब यह बंदा है और वही वह पू चलता है फिर वह अपनी नॉलिच को एंहांस करता है इसके लिए हमें दो तीन चीजों की बात करने पड़ेगे जिसमें प्याजे अपनी थियोरी के लिए यह कहते हैं कि आपका जो कॉगनिटिव ड़ल्पेंट है वह दो चीजों से वह चलता है और वह आपका जो जंबरि आपका शेज को याद करें उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्ुदिंग अब किसी प्रॉलम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं और जो थी सरा आता है व COR decision making यह जो आपका decision making इसमें आता है यह decision making आपके लिए बहुत ज़्यादा बजरूरी हो जाता है और अभी मैंसे इसलिए नहीं लिख रहा हूं कि मैं चाहता हूं कि एक बर हम इसको अच्छे वह तरीके से समझें और इसके बाद ही हम इसी पर आगे बढ़ें तो हम दो जीजन पर हो जा रहे हैं जो remembering है और फिर यह problem solving क्योंकि जो decision making है वह पिछले चीज़ों को याद करके और फिर problem को tackle करने के बाद ही आप किसी decision पर पहुंच सकते हैं अब यहां पर देखे एक बहुत ही में चीज़ा रहा तेर वह यह आती है कि जो cognitive development में है उसमें जो बच्चा है या कोई भी अगर individual है वो यह देखता है कि जो person है वो किस तरीके से चीज़ों को perceive करता है और किस तरीके से वो चीज़ों को perceive करता है सोचता है और अपने चीज़ों से जो उसके आसपास की चीज़े हैं उनसे interaction के तुरू यह सीखता है कि आकरिकार अब इसमें क्या होगा अब यहां पर देखे एक चीज है जो decision making है जो हम जिसकी मैं बात कर रहा था decision making आकर कर होती कैसे है देखे सब्सक्राइब के बच्चे के पास कोई भी प्रावल्म हागे और उसको यह है कि वह अभी यहां पर बैट पर बैठा हुआ है और यह बच्चा यहां पर बच्चा यह देखता कि यहां पर यह नीचे कुछ है नहीं और उसे याद आता है कि एक बर वह है यह मझे याद आ गया कि यहां पर एक बार इस तरीके से हाथसा हो चुका है तो आपको कहीं पर देखा कि बच्चा इस तरीके से डारेक्ट अप्रोच करने की बज़ाए बच्चा अपने सर को पीछे रखता और अपनी यह बॉड़ी को उल्टा करके आगे हुद अखिलता ह यानि कि कुशिश करता है कि पहले उसके पैर लगे ताकि वह चीजों को ताकि वहां पर लैंड कर सके और यह जो लैंड कर सके यह जो आपका decision making है यह आपका कहां से आता है यह आपका आता है मेन चीजों से जो कि यह आपकी information processing उसके बाद यह एक मिट प्रोसेसिंग उसके बाद आपकी intelligence intelligence में यहां पर याद रख सकते हैं कि बच्चा चीजों को याद करके फिर यह problem को solve करने के लागे जाता है reasoning reasoning यहां पर बहुत जरूरी है क्योंकि बच्चा हो सकता है कि इसकी height उतनी ना हो कि जितनी हो depth हो उसके बाद वो देखता है कि मैं यहां जा भी पाऊं भी मांगते हैं तो language भी इसमें आ जाते हैं कि अगर बच्चे को लगता है कि मुझसे नहीं हो पारा तो वह अपनी mother को यह किसी भी जो भी इसके साथ known guardian है उसके आसपास वह से help लेता है अब यहां पर देखे एक चीज है कि आपका जो sensation, perception, thinking, reasoning कि सभी इसमें बढ़ता जात है और एक्सली यह कॉंटे हो डिल्पेंट की बारे में आप कहीं भी पढ़ेंगे आपको मिल जाएगा अगर कर प्याजे की थोरी में से क्या important है वह एक बार हो देख लेते हैं देखे प्याजे कहता है कि जो biological maturation है वह आपके एक तरीके से आपकी life में बहुत बढ़ा रोल आदा करती है वहाँ पर यह कहता है कि जो हैरीडिटी है यहां पर एंवार्मेंट की बजाए जो हैरीडिटी पर प्याजे ने बहुत जोल दिया है क्योंकि प्याजे यह मानते हैं कि जिस तरीके से उसे अपने पेरेंट से अपने फॉर फादर से जो भी एक वह चीज़ें यहां पर आपको किसी एक्टिविटी में रखते हैं इन एक्टिविटी में रखना यह प्याजे के सबसे बहुत इंपर्टन है क्योंकि वह उस इंडिविजल को इंट्रेक्ट करके नॉलिज को एसीमिलेट या गेन करने का एक मौका देता है यहां पर एक चीज़ है कि जो आपके नॉलिज जो आपको है और जो आपको चाहिए उसके बीच में एक तरीके का डिस्बैलेंस बना देता है यहां पर एक चीज़ याद रिखेगा हमने जो इसे पहले का था कि प्याजे ने जो सोशल एसपेक्ट है उस पर इतना फोकुस नहीं किया एक्षिल यहां पर क किया है लेकिन वो एक स्टैंडर लॉन फैक्टर नहीं है या फिर स्टैंडर लॉन फैक्टर नहीं है और यह है कि जो उसमें जो जो मेजर रोल है वो चाहिल्ड है वो खुद है यह जो मेजर रोल है वो आपके चाहिल्ड का है चाहिल्ड उस रोल को प्ले करेगा जो सोशल से वो सिर्फ उस चीज को एक तरीके से पुश करेंगे यहां पर एक चीज हम यह बात कर रहे थे कि कभी-कभी ऐसा होता है कि जो सोचल इंट्रेक्शन है सोचल इंट्रेक्शन के विरा से चाइल के लाइफ में थोड़ी बहुत प्रॉलम्स आ जाती है प्रॉलम्स कैसी आती है जो सोचल इंट्रेक्शन है सम्टाइम्स वह जो उसे यह पता है ही नोस और ही वांट्स टू नो या जो नोलिज वो जानेगा इसके बीच में इकुल टू नहीं आता है या यह एक तरीक का डिस बैलेंस बन जाता है इस डिस बैलेंस में यह होता है कि बच्चा चीज़ों को जो हमने पहले बात कि रिए अकॉमडेशन और एसिमिलेशन की उसका यूज करके वह एक ब्रिज बनाता है इसके बीच में ऑगर कोई बच्चा छोटा है अगर आप से बच्चा प्लासिटी की बउल और उसके बशने के बच्चे की बच्चे को शेंखताब हो एन और यह नहीं पूल को फैक ना एकाट से उच्वाराए बड़ देन गे जो कि इसCे हाथ के साइसीस प्लास्टिक की भी हो तो बच्चे के लिए उसको एक हाथ में पकड़ना बहुत मुश्किल है अब यहां पर देखे क्या है बच्चे ने यह तो सीखा है कि उसे बॉल को हाथ से पकड़ना है लेकिन यह प्रालम आ रहे है कि जो इसको अभी दी गई है वह यह पराने वाली से करता है situation के हिसाब से और फिर वह उस knowledge को assimilate करता है अपने पास लेकर आता है फिर बाद में फिर वह उस चीज को handle करता है देखे आकरिकार इन दोनों चीज़ों की जरूरत क्यों है इन दोनों चीज़ों की जरूरत यह है कि प्याजे ने यह बोला कि कोई भी अगर बच्च यह mental images क्या होती है कि जैसे मैं आपको बहुत यह अच्छा example देता हूं हम लोग छोटे थे तो मुझे यह बताया गया था कि जो शेर होता है उसके चार पैर होते हैं उसके पूंच होती है और कान वगर तो खर होती है तो जब मैंने पहली बार जब मैंने वह जिंदगी में जब मैंने भैंस को देखा तो मैंने अपने घरवालों को कहा कि देखो मामा शेर बिकॉस मैं कभी गाओं में रहा नहीं था तब तक और जो भी मैंने टीवी पे या फिल्मों में या फिक्टर्स में देखा तो मेरे माइंड में जो इमेज या जो वह स्कीमा बने हुए थे तो यह थे कि शेर के चार पैर होते हैं और एक पूच होती है इरस्प्रक्टिव के बार मुझे कोई आडिया नहीं था यहां पर जाके फिर जब मुझे कॉंट्रडिक्शन हुआ क्योंकि जब जो सोचल इंट्रेक्शन हुआ लोगों के साथ तो मुझे पता चला यह शेर न मिली थी जो मैंने खुद गहन की किसी ने आके मुझे ने बताया कि अच्छा आपको पता है कि शेर के चार पैर होते हैं लेकिन शेर ऐसा नहीं होता नहीं मैंने सोचल इंट्रेक्ट किया मेरा एफट था और मेरे एफट के बाद पता चला कि जो आपका सामने वह जानवर है वह शेर नहीं बलकि बहन से तो यह चीज़े जो होती है आपकी कोगनिटिव वह स्कीमास जो हमारे अंदर बने होते हैं यह आते हैं और फिर जब हम उनको अपनी इंफॉर्मेशन के साथ मिक्स अप करते हैं तब जाके हमारी वह नॉलिज बनती है अब यहां पर देखिए जो थिंकिंग प्रसेस है उसको प्याजे ने बहुत जादे इंपॉर्टन थी है प्याजे ने यह बोला है कि जो थिंकिंग है उसका अपना एक खुद का ही यह सिस्टम है और वह अपने ही वह तरीके से वह चलती है जैसे कि यह काम करते हैं हम एक छोटा सा एक्जामपल हो कि जो तरीके से काम करती है देखेए इसमें दो चीजें धिंकिंग में यह है है कि आपके पास सुलूशन किया है और सुलूशन के बाद आपका जो वायबल सौलूशन है वायबल या प्रपोश्टूशन आपके दोरह वह क्या हो सकता है ? अगर आपको लगता है कि यह और नहीं है तो फिर आप इस चीज को अपना जो हमने बात कि दिया हैं तो हम उसको भी उसकर गई हम सॉल्व करेंगे अब इसमें देखिए एक चीज और होती है कि एन्वार्मेंट के साथ जब आप एडजस्ट करते हैं तो हम उसे एडपटेशन कहते हैं और जब हम किसी एक और एक्जांपल में देता हूं कि जब आप कुछ चोटा बच्चा है अगर वह एक ट्राइस आगल को बचला रहा है तो जब उसने कोई सिंपल साइकल चला लगी कि जैसे हम लोग हूँ छोटे थे तो हम लोग साइकल अब चलाया करते थे तो हमारे साइड में दू सपो होता क्या था हमें जो basics होते थे वह आज आते थे कि हमको किस तरीके से cycle के weight के साथ खुद को adjust करना है तो यह जो आपका environment है environment महाँ पर cycle है और road है अगर adapt नहीं करेंगे तो हम नीचे गर जाएंगे उस adaptation में दो चीजें थी assimilation और accommodation assimilate करना है यह knowledge को कि cycle को सीधा रखना है accommodate करना है कि cycle का weight और जो ground है उन दोनों को हमें वह देखते हैं चलना है उपड़ खाबड रास्ते पर किस तरीके से अपने यह weight को balance करेंगे और अगर cycle का weight जादा है यह कम है तो वह किस तरीके से left यह right में हो जो कि हम आगे चलेंगे उसके बाद दिखिए अगर आप किसी नए घर में जाते हैं तो आपको यह लगता है कि अगर आपको वैसा ही वह घर मिल रहा है जैसा कि आप किसी एक नए घर में गए और आपने को लगा क्यों किछन का साइज है यह जाओ किछन का जो ही रही है चोटा है आपने उसको नया करवाया अपने हिसाब से डाड़ आपकी अकॉमेडेशन अब उसमें देखिए एक चीज़ और है जो प्याजे होता है वो डिस इकलिविरियम को बहुत जादा इंपोर्ट मानते है क्योंकि प्याजे का मानना है कि डिस इकलिविरियम में आपका जो स्टेट व इंबालेंस है वो आपको एक सिचुएशन से आगे चलकर सोचने की आपको हिम्मत देता है अब यह दो देखिए और दोस्तों हमने तीन-चार रहों चीज़ है थी हमने इसको लगा थर्वा कवर जो स्टेजीज है वो आपकी चार स्टेजीज है हम एक बार आप उन चार स्टेजीज को एक बार आप देख लेते हैं और हम इसे कोश्च करें कि एक डेक्रमाइक्टिकल व्यू में पढ़ सके ताकि हम सब के लिए याद करना आसान हो जाए तो देखिए जो प्याजे की जो स्टेजीज है वो आपकी चार स्टेजीज में बटी हुई है और जो चार आपकी आपकी इन श्रीयू को आपकी है एक पुरह मैं बदिए ताऊं जो पहली है वह है आपकी सेंसरी मोटर जो दूसरी है वह है आपकी प्री-बॉपरीशनल बहुत जादा important चीज़ है एक इंप्सक्राइब में सारी important है हम एक बर हम सबको देखेंगे लेकिन प्री-बॉपरीशनल इसलिए भी इंपोर्टन है कि यह तरीके सा आपके जो कंसेप्शन है जो माइंड में जो आपके यह बनते हैं यह उसकी एक लगबग बिगिनिंग है तो कहते हैं कि अगर वेल बिगन इस हाफ डन यह केस उसके साथ होता है प्री ऑपरेशनल के बाद जो आपकी एक स्टेज आती है वो आती है आपकी वो कंक्रीट ऑपरेशनल तो कंक्रीट ऑपरेशनल में आपको यह देखना पड़ता है मैं इंका नाम एक बर यहां पर दुबारा लिख दूँगा बस आप एक बूर यहांपे इसको पढ़ लीजे जो formal operational है यह आपकी last stage है देखे जो आपकी sensory motor है sensory motor जो stage है आपकी यह आपकी mainly आपके senses का use करती है इसका जो time है वो है आपका birth से लेकर two years तक इसमें होता क्या-क्या है इसमें आपका होता है जो sensory और motor activities है आप उसका वो यूस करते है sensory यह आपकी 5 senses है और motor activities है जो आपने हाथ पेर का इसमाल करते हैं आप आगे वो चलता है बच्चा पे तो कुट्णों के बड़ चलता है बैटना सीखता है या फिर दोड़ता है चलता है जआक है टेस्ट करता है कई बार बच्चों आप नीमु देदे बबचा बहुत ही अजीव हो रियाइड करता है थे जब सब चीजे हैं वह verran करता है कि टेस्ट क्या है इन सब कर वो कि इस्तमाल करता है तो sensory and motor activities होती हैं जिससे कि वो चीजों को समझ सकता है उसके बाद आपका आता है pre-operational stage pre-operational stage में दरसल ये इसलिए भी important है कि अब बच्चे के पास थोड़े बहुत conceptions बनने चाहिए तो ये जो थोड़े बहुत conceptions जो ये बनते हैं वो इसलिए भी important है देखिए मैं आपको बता देता हूं क्योंकि अब दो साल के बाद उसके लगबग और sensory activities है और जो ये motor activities है वो लगबग और डेलप हो चुगी है तो ये आपका जो दो साल से लेकर साथ साल का जो टाइम पिरिड़ है इस में जो बच्चा है वो जिन चीजों का use करता है वो है symbols उसके बाद आपका language लेंगवेज तो देखिए आप बच्चा imitation से ही वसीखता है उसके बाद फिर वो चीजों को देखता है फिर वो pictures को identify करता है उसके बाद science है या फिर वो कुछ अपने gestures बनाता है कि जैसे ये बताने के लिए कि वो क्या feel कर रहा है और कहीं बाद वो चीजों के लिए alternate जो vocabulary है वो उसको भी बनाता है उसके बाद आता ह है आपका वो concrete operational concrete operational आपका इसलिए important है कि concrete operational में जो बच्चा है वो आपका ये देखता है कि अब देखिए वो 7 साल से 11 साल तक हो चुका है ठीक है और अब वो school में जा रहा है नॉर्मली जैसे ये प्री operational के last stage में हम बच्चे को स्कूल ने बेशने 5 साल के बाद या 6 साल का होने पे तो अब वो वहाँ पर लोग से mix up हो रहा तो वहाँ पर क्या है जो बच्चा है अब वह चीजों को concrete object से सीख रहा है वह चीजों को और भी अच्छे तरीके से वह सीख रहा है और वह इसलिए है कि देखिए क्या है कि जैसे मालीजे अगर आपके पास कोई भी हाँ जैसे मालीजी कि आपके पास एक यह pencil है अगर आपने उनको floor में बडाल दिया और अगर आप कि मालिजी आप को चारु pencil है आप भी अगर सेm fiscal की है आप बच्चे को कह सकते होगे अगर मैं एसको इससरी के से रखोँ गा तो ही रेक्टैंगल है अगर मैं इसको इसारी के से रखोंगा कiken तोसक्टैंगट में लग ब colonial फेंसे उससे बता ये पर आप एस तरीके से यहां पर उनको concrete form में आने के बाद वो सीखता है उसके बाद आपका आता है formal operation stage देखिए formal operation stage मैं थोड़ा सा अलग लेकर चलूँगा यह adolescence का अब स्टेज है इसलिए मैं ऐसे बाद में अब discuss करूँगा चीजे क्योंकि यह जो 12 साल से लेकर जो जो adulthood है यहां तक का जो stage है इसे हम adult sense के लिए एक अलग chapter में हो discuss करेंगे या अलग video lecture में हो discuss करेंगे और यहां पर देखिए क्या होता है कि because यहां पर सब चीजें बदल जाती है और क्यों बदलती है वह मैं आप जाता है यह हम लोग कहीं बार इन चीजों को discuss नहीं करते हैं और वह यह है sensory में बच्चा अपनी senses का use करके जितनी उसकी limited capacity होती है वह चीजों को explore करता है pre-operation में यह बच्चे के पास symbols है language है pictures है sign है वह चीजों को थोड़ा बहुत सीखता है थोड़ा बनाता है वह एक alternative जो है वह चीजों का जो कि उसके लिए suitable है वह उनका इस्तिमाल करता है लेकिन जो concrete operation में फिर वह बात में जो उसके alternative solutions जो उसमें बनाये थे फिर वह उनको एक थोस form में अपने सामने देखके आप सीखता है कि अगर मैं कि अगर मुझे वह teacher ने कहा था कि triangle ऐसा होता है या उसने कभी कोई shape देखिए और आपने हाथ से चूता है देख रहता है यहाँ पर एक चीज है कोई एक ऐसा individual है या कोई कैसी social interaction है या बच्चा खुछ से चीजों को explore कर रहा है लेकिन वह कुछ सोच नहीं रहा है देखिए यहाँ पर थोड़ा confusion है हम पहले बात करते हैं कि बच्चा कुछ चीजों को सोचता है वो decisions लेता है यह बात आपकी बिल्कुल सही है लेकिन यहाँ पर the child is not able to take those decisions which will affect him and the society in all together यहाँ पर बच्चा सिर्फ अभी अपने आपको explore कर रहा है और अपने आपको explore करते करते वो जब यहाँ पर concrete option stage में 11 साल तक का आ जाएगा उसके बाद जो hormonal changes आएंगे यानि कि जब आपका adolescence शुरू हो जाएगी तब जो concept है ना कि बच्चा सिर्फ अपने बारे में सोच रहा है मेरे हिसाब से वो तब शुरू होता है क्योंकि तब बच्चा अपने बारे म लेक्चन में वो करेंगे discuss क्योंकि वो काफी ही vast है और जो एक चीज जो हम लोग हमेशा देखते हैं यह प्याजे की त्योरी में जिस चीज में उन्हें स्ट्रेस नहीं कि उन्होंने का थे कि the child is the soul creator of our knowledge and the social interaction सिर्फ इक जरिया है कि वो लोगों से अंध्रेक्ट करते से पता चलते हैं कि हाँ अइसा वी बिच हो सकता है लेकिन वह अपने आप करता है और फिर वह चीजों को अभी सीखता है लेकिन जो में बेसिस है प्री और नॉपरेशनल का या फॉर्मल उप्रेश्नल का वह ही है that the society also plays a very important role the social interaction आफेक्ट करते हैं तो यह जो है यह आपका बेसिज है वाइगाउट्स की की सोचल अगले एपिसोड में करेंगे डिसकस तो दोस्तों यह था हमारा आज के एपिसोड थोड़ा सा हमने इसको शॉट रखा है विकास हमें यह मैसेज मिला था कि सिर्फ एक बर ले मैंने इसमें अगर आप चाहते हैं कि किसी एक आसपक्ट पर डीटेल रिव्यू चाहिए या वो डीटेल वीडियो लेक्ट्र चाहिए तो प्लीज आप हमें बताएगे हम जुरू उसको अप्लोड करेंगे दोस्तों वह तब तक के लिए अपना ख्याल एक्जाम के लिए ओल दे बेस्ट अार्यद्ट